नमस्कार दोस्तो क्रिकेट और आईपेल से जुड़े एक और नए वीडियो के साथ मैं आप्तिया भाय आप सभी का स्वागत करता हूँ हमारा चैनल पीवी सी क्रिकेट पर तो दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं Dream 11 IPL के टॉप 5 प्लेयर्स की इंजरिय आपडेट और रिकवरी के बारे में तो दोस्तो आज हम आपको बताएंगे Dream 11 IPL के 5 बड़े प्लेयर्स की क्या है इंजरिय क्या रिकवर कर रहे हैं और फिर कप टीम में लोटेंगे तो दोस्तो वीडियो बहुत इंट्रेस्टिं होने वाला है तो वीडियो के लास तक बने रहे है वीडियो को लाइक कर दीजे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजे तो दोस्तो सबसे पहले बात कर लेते हैं क्रिस मौरिस की साइड स्ट्रेंड है जिसके चलते हुआ RCB के तीन मैचेस मिस कर चुके हैं पर माइक हैसन ने बताया है कि क्रिस मौरिस बहुत अच्छे तरीके से रिकुबर कर रहे हैं और दोस्तो सायद और एक मैच के बाद वो एवेलेबल हो भी जाएं तो दूसरे बड़े प्लेयर हैं ड अब भी दो तीन मैचेस से के लिए मिस करेंगे अब बात करते हैं तीसरे बड़े प्लेयर मिचल मार्स की तो दोस्तों मिचल मार्स को RCB के खिलाब के एंबाजी करते हुए उनके एंकल पर चोट लगी थी और दोस्तों आपको बता दे ये चोट इतनी गंभीर थी कि उन्हे पूरी आई पिल से बाहर होना पड़ा पर संडेजर साहिदराबाद ने मिचल मार्स की रिप्लेस्मेंट के तोर पर जेस्टन हॉल्डर को बुला लिया है तो दोस्तों चौथे बड़े प्लेयर हैं अमबत्ती राइडू दोस्तों अमबत्ती राइडू को हैम्स्ट्रिंग की इंजरी है और इसी इंजरी के चलते अमबत्ती राइडू CSK के लिए दो मैचे भी मिस्ट कर चुके हैं पर CSK मैणेजमेंट ने दोस्तों बताया है कि अमबत्ती राइडू पूरी तरह से रिकोबर कर चुके हैं और अगले मेच में खेलेंगे भी पांच वे बड़े प् तो मैचेस भी मिस कर चुके हैं पर दोस्तों अब दिल्ली कैपिटल्स की मैनेजमेंट बता रहे हैं कि अस्विंड फिट है और प्रैक्टिस भी कर रहे हैं पर उनके खेलने ना खेलने पर फीजियों का अंतिम फैसला लेना भी बाकी है पर सायद अगले मैच के लिए अस्वि सब्सक्राइब कर दिजिये और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिये